कांग्रेस MLC Deepak Singh ने चुनाव आयोग को पत्र लिखा है और उसमें आरोप लगाया कि भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता डोर टू डोर जाकर कोरोना फैलाने का काम कर रहे हैं। बात करते हैं दीपक सिंह जी से। सर, क्या वजह रही इतना बड़ा आरोप आपने लगा दिया भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के ऊपर, इसके पीछे क्या वजह रही?
कोविड के जो नियम है उसे मैंने नहीं बनाया, न कांग्रेस पार्टी ने बनाया है। उसके हिसाब से जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी की कल की बैठक में एक हॉल के अंदर तमाम नेता बैठे हैं, कुछ बिना मास्क के बैठे हैं, वही निकलकर लखनऊ में कई जगह पर एक जनसंपर्क अभियान चला रहे हैं। जिस बैठक में राधा मोहन जी पॉजिटिव पाए गए हैं, उन्होंने खुद सोशल मीडिया पर उन फोटो को शेयर किया है। आज वो कोविड पॉजिटिव है, इसकी जानकारी देते हुए उन्होंने कहा है कि जो मेरे संपर्क में आए हैं वो प्रिकॉशन लें, कोविड नियमों का पालन करें। तो कैसे नेता घूम रहे हैं भीड़ भाड़ के साथ, प्रदेश अध्यक्ष, कई सारे मंत्री, अच्छी खासी भीड़ उनके पीछे दिखाई पड़ रही, लोगों से जनसंपर्क कर रहे हैं, जनसंपर्क अभियान चला रहे हैं। मेरा मानना तो यह है अगर इन्हें रोका ना गया तो ये जनसंपर्क अभियान नहीं होगा, भाजपा का कोरोना फैलाओ अभियान साबित हो जाएगा। इसलिए मैंने निर्वाचन आयोग को पत्र लिखकर इस कोरोना फैलाओ भाजपा के अभियान को रोकने का अनुरोध किया है और उम्मीद करता हूं जो नियम हो सबके लिए हो, इसका अनुपालन हमारी नेता प्रियंका गांधी जी ने पहले किया है। वो पांच दिन होम क्वारंटाइन रहने के बाद बाहर निकली हैं, तो हमारे नेता करें और ये ना करें और विपक्ष के नेताओं पर मुकदमे हों, भाजपा के नेता खुलेआम भीड़ भाड़ में कोरोना फैलाएं, ये दो चीजें ठीक नहीं है।
लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के जो नेता कह रहे हैं कि आप उनकी लोकप्रियता से डर कर इस तरह की चिट्ठी लिख रहे हैं, इस तरह की बातें कर रहे हैं, क्योंकि उनको लोग पसंद कर रहे हैं इसलिए वो जनसंपर्क कर रहे हैं।
निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी के कोरोना फैलाओ अभियान से हम डरे हुए हैं। हम चाहते हैं कि हमारे UTTAR PRADESH के लोग सुरक्षित रहें, ये डर हमारा स्वाभाविक है। अगर भाजपा को ये डर नहीं है कि लोग सुरक्षित रहें, जिन्होंने उनकी सरकार प्रचंड बहुमत की बनवाई थी, जिस सरकार में रह के उन्होंने वादा खिलाफियां की थी, क्या फिर से UTTAR PRADESH उस मंजर को याद रख के कैसे आदमी रह सकता है जिस UTTAR PRADESH में गंगा की बहती लाशें, बेड, ऑक्सीजन, वेंटिलेटर के लिए तड़पते लोग। अभी भाजपा को शर्म नहीं आती कि उनकी सरकार में ऐसा मंजर UTTAR PRADESH ने देखा था और भाजपा के लोग फिर से कोविड पॉजिटिव के आदमी के साथ निकलकर एक हॉल में मीटिंग करके जनता के बीच कैसे घूम रहे हैं। दिल्ली अब तो सुनने में भी आया है कि वहां बैठे लोग दिल्ली तक जा रहे हैं। तो मुझे लगता है ऐसे लोगों को रोकना चाहिए और कोविड नियमों का पालन करना चाहिए, उसके बाद जनता के बीच जाना चाहिए।
कोरोना को लेकर सरकार तैयार है, ऐसा कहा जा रहा है कि सरकार ने पूरी तैयारी कर रखी है और नियंत्रित किया जाएगा आने वाले समय में अगर फैलता है कोरोना।
किस नियंत्रण की भाजपा बात कर रही है? उस नियंत्रण की जब योगी आदित्यनाथ जी ने कहा था कि कोविड के संबंध में, ऑक्सीजन के संबंध में कोई सोशल मीडिया पर कुछ लिखेगा तो मुकदमा करेंगे, ऐसा नियंत्रण या ऐसा नियंत्रण कि भाजपा के लोगों पर मुकदमा ना हो, बाकी लोगों पर मुकदमा हो? कौन से नियंत्रण भाजपा बात कर रही है? या उस नियंत्रण की बात भाजपा कर रही है कि लोग ऑक्सीजन के लिए तड़पे थे, लोगों की बहती लाशें UTTAR PRADESH के लोगों ने देखी थी, यहां पर बैरिकेड लगाकर नियंत्रण किया गया था कि लोग भाजपा सरकार में जलती लाशें न देख सकें। किस नियंत्रण की बात भाजपा कर रही है? अभी चार दिन पहले ही लोगों ने उसको भोगा है, आगे UTTAR PRADESH के लोग ऐसा न भोगें, ऐसी मेरी चिंता है और मेरी पार्टी की चिंता है।
बातचीत के लिए शुक्रिया। सुन रहे थे आप लोग दीपक सिंह को। इन्होंने साफ किया कि आने वाले समय में कोरोना बम न फूटे, लोग संक्रमित न हो, इससे चिंतित होकर उन्होंने निर्वाचन आयोग को चिट्ठी लिखी है और भारतीय जनता पार्टी के जो नेता हैं वो कोरोना फैलाने का घर घर जाकर काम कर रहे हैं। कैमरामैन नूर के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।